मुझे मालूम नहीं तुम्हारी मां ने तुम्हें क्या सिखाया, लेकिन मेरी मां ने मुझे यह सिखाया कि हालात को अपना गुलाम बनाओ। गुलाम बनोगे तो कुत्ता समझकर लात मारेगी दुनिया, और गुलाम बनाओगे।
क्या था फिल्म का असली नाम? क्या नेगेटिव किरदार के लिए नहीं था कोई तैयार? हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित नारवारा और आपका स्वागत है BOLLYGRAD Studioz की एक और नई वीडियो में। धक धक करने लगा, पता नहीं ये गाना आज दिमाग में क्यों दौड़ रहा है। बार बार माधुरी दीक्षित का लाजवाब अंदाज नज़रों के सामने आ रहा है। जैसी आइकॉनिक फिल्म होती है उसी तरह ये गाना भी आइकॉनिक बन चुका है। इसे सुनने के बाद करोड़ों लोगों के दिलों में धक धक होने लगती है। क्या है इस धक धक की वजह, पता है? चलिए कोई बात नहीं, अभी बता देते हैं। ये गाना है beta फिल्म का, जिसने धमाल मचाया ही। अब इसका सीक्वल बनने का फैसला हो रहा है। ये सुनकर आपके दिलों में भी धक धक होने लगी ना? ये फिल्म ही ऐसी थी जिसने सबको दीवाना बना दिया। फिल्म तो सुपरहिट रही ही और इसने फिल्मफेयर अवार्ड्स भी अपने नाम किए। डायरेक्टर इंदर कुमार ने ऑडियंस को एंटरटेन करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। ऐसी फिल्म का सीक्वल बनना तो बनता है, क्योंकि फिर से पुरानी यादें ताज़ा होती हैं। अगर आज भी हम ये फिल्म देखें तो हम फिर से एक बार किरदार और कहानी में डूब जाएंगे। वैसे इस फिल्म में कौन सी स्टार कास्ट होगी, किस प्रोडक्शन के साथ बनाया जाएगा, इस बारे में कोई भी खुलासा नहीं हुआ है। अभी तक सिर्फ चर्चा हो रही है। जाहिर सी बात है, इस फिल्म को जिसने आइकॉनिक बनाया उस माधुरी दीक्षित और अनिल कपूर को ऑडियंस फिर से देखना चाहेगी। इन दोनों की केमिस्ट्री तो सबको घायल करती है, सिर्फ ऑडियंस को ही नहीं। ये दोनों एक दूसरे की अदाओं से घायल हो चुके थे। जी हाँ, माधुरी और अनिल की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री जितना शोर मचा रही थी, उतनी ही ऑन स्क्रीन बॉन्डिंग भी। माधुरी अनिल को देखकर काफ़ी फिदा हो गई थी और उन्होंने बताया भी था कि उन दोनों ने एक साथ 17 फिल्में की, जो एक कंफर्टेबल जोन और स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग के बिना मुमकिन नहीं है। माधुरी और अनिल एक दूसरे को पसंद करते थे, पर अनिल शादीशुदा थे। एक दिन जब अनिल की वाइफ सेट पर आई और माधुरी ने देखा, तब उनका दिल टूट गया। उन्हें रियलाइज हुआ कि उनकी फीलिंग गलत है। वो इस मामले को और बढ़ावा नहीं देना चाहती थी, इसलिए बात आगे नहीं बढ़ पाई। खैर, ये तो होता ही रहता है। पर इन दोनों के साथ ईला अरुण ने भी अपना रोल को नहीं पाया। उनके जैसी फीमेल विलन को देखकर ऑडियंस को काफ़ी गुस्सा आया, पर उनके इस किरदार को निभाने के लिए पहले कई जानी मानी एक्ट्रेस को ऑफर दिया गया था, वहीदा रहमान और शर्मिला टैगोर, पर उन्होंने इनकार कर दिया क्योंकि वो नेगेटिव किरदार निभाकर अपनी इमेज बिगाड़ना नहीं चाहती थी। अगर हम बात करें फिल्म के टाइटल के बारे में तो टाइटल पहले बड़ी बहू रखने वाले थे, पर पता चला कि बहू रानी नाम की ऑलरेडी एक फिल्म थी जिसकी कहानी भी लगभग सेम थी, इसलिए इंद्र कुमार ने टाइटल बदल कर beta रख दिया, जो कहानी को सूट कर रहा था। अभी सीक्वल की कहानी क्या होगी ये एक इंटरेस्टिंग सवाल है, पर जब तक डायरेक्टर सामने आकर कंफर्म बात नहीं करते तब तक कुछ कहना सही नहीं होगा। पर आप चिंता ना करें, हम हैं ना, हम आपको बताएंगे। क्या आपका भी दिल टूटा है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।